Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Syed Rameez, blogger and digital marketing expert. आज के इस video में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप wordpress की website को सिक्योर कर सकते हैं और मैक्सिमम security आपको किस तरह से करना चाहिए। ये सारा प्रोसेस हम step by steps live website पे करेंगे और ये स्टेप्स आप भी आपकी website पर करना चाहिए और आप इजीली कर सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकॉन को press कर कर नोटिफिकेशन ज़रूर पाएँ। और video अच्छा लगे तो उसको शेयर करें, लाइक करें और अगर आपको कुछ कंफ्यूजन होता है तो कमेंट्स में ज़रूर लिखें, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूंगा। दोस्तों, इससे पहले मैंने दो video और बनाए थे wordpress की website को कैसे अपलोड करें आपके सी पैनल सर्वर पर, और दूसरा था कि लोकल होस्ट में wordpress को कैसे इंस्टॉल करें वेब सर्वर के थ्रू। तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं यहाँ पर हमारे video को। ये हमारा wordpress का लॉगिन पेज है, जैसा कि आप देख रहे हैं। मैंने इसमें थोड़ी सी एक स्टेप्स video रिकॉर्डिंग करने से पहले कर ली है, जो कि ये है कि मैंने मेरे सारे प्लगइन्स को अपडेट करके रखा है और जितने भी अनवांटेड प्लगइन्स थे मैंने उनको निकाल दिया है, डिलीट कर दिया है। अभी मेरी website पर जो है सिर्फ पाँच प्लगइन्स हैं और जितने भी अनवांटेड प्लगइन्स हैं आप आपकी साइट से निकाल दीजिए और जितने भी प्लगइन्स हैं आप उसको अपडेट कर लीजिए। दूसरी चीज़ मैंने जो की है, मेरी थीम्स मेरी साइट्स पर है, सिर्फ मैंने लिमिटेड तीन थीम रखा है। ये बैकअप के लिए है, इनकेस अगर कुछ मेरी मेन थीम में हो जाता है तो उसको स्विच करने के लिए, जिसको मैंने अपडेट करके रखा है। मेरे तीनों थीम में अपडेट्स हैं। फर्स्ट प्रायोरिटी में आप आपके प्लगइन्स एंड थीम्स को अपडेट करके रखिए। तो दोस्तों, हमारा security प्रोसेस जो है, मैं प्रेफर करूंगा security प्लगइन्स के लिए word all in one WordPress W P security. ये का प्लगइन्स जो है, मैं आपको अगर ब्रीफ देता हूँ, wordpress के अंदर काफ़ी security के प्लगइन्स हैं। सिक्योरिटी चलता है, वर्ड फेंस चलता है, आई थीम्स का एक प्लगइन्स है। तो मैंने जो प्रेफर किया है वो all in one W P security है। इसको मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे इससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है और मैं आपको भी यही रिकमेंड करूंगा कि आप इसको यूज़ करिए। और इसकी काफ़ी सारी सेटिंग्स होता है, वो सेटिंग्स को हम यहाँ पर देखेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हमारा video. इसमें हम सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं। ये जो है डिफ़ॉल्ट setting है wordpress के अंदर, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। आपको फर्स्ट स्टेप, जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे, अकाउंट, यूज़र अकाउंट की setting को आपकी security को बढ़ाना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो रहता है अकाउंट लॉगिन नेम, अगर आपकी website का अकाउंट लॉगिन नेम आपको चेंज करना चाहिए। बाय डिफ़ॉल्ट मैंने जो अकाउंट में यूज़र नेम दिया था वो ऑलरेडी डिफरेंट है, सो आप यहाँ से एडिट करके दे सकते हैं। अदरवाइज़ आप P H P my admin database के थ्रू जाके W P underscore user table से भी आपका यूज़र नेम चेंज कर सकते हैं।
तो इसमें मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बट आपको अगर आपका यूज़र नेम एडमिन है तो आप उसको चेंज कर लीजिए। डिस्प्ले नेम में भी आपका अगर नेम एडमिन चल जाता है, अगर आपका सेम नेम है तो उसको भी आप चेंज कर लीजिए, मुझे भी यहाँ पे करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और पासवर्ड का ये आपको इंडिकेशन देता है कि पासवर्ड आपका कितना स्ट्रॉन्ग है, तो इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बट आप जो भी पासवर्ड रखें वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखें, कॉम्बिनेशन हो alpha numeric and special character के साथ। दोस्तों security के अंदर इनका थर्ड ऑप्शन आता है, फोर्थ ऑप्शन आया है यूज़र लॉगिन। इसमें आपको क्या चीज़ें सिलेक्ट करनी है, क्या चीज़ सिलेक्ट नहीं करनी है। सो फर्स्ट ऑप्शन है लॉगिन लॉकडाउन ऑप्शन, इसको आपको इनेबल करना है और just leave it is as it is, और इस setting को आपको सेव कर देना है। और आपको अगर ये नोटिफिकेशन चाहिए तो आप इसमें एक ईमेल आईडी भी डाल दीजिए, जिससे आपको एक ईमेल नोटिफिकेशन का आता रहेगा। मैं यहाँ पर मेरा ईमेल आईडी डाल देता हूँ info at the rate global I web dot com, और इसको आपको सेव कर देना है। एंड फेल्ड लॉगिन रिकॉर्ड, ये आपको हिस्ट्री दिखाएगा इसका कि कितने लोगों ने फेल्ड अटेम्प्ट किया है। देखिए ये टेस्ट यूज़र नेम के थ्रू लोगों ने अटेम्प्ट किया है इसको, और जो इसका डेट है वो भी रिसेंट आज का सिक्सटीन्थ डेट है, आज की डेट में लोगों ने अटेम्प्ट किया है। एंड फोर्स लॉग आउट, अगर आपको ऐसा लगता है कि ऑलरेडी कोई और दूसरा भी लॉग लॉगिन है मेरे पीसी में, आ, मेरे वेब wordpress की साइट पे, तो आप फोर्स लॉग आउट भी कर सकते हैं। फोर्थ ऑप्शन इसमें अकाउंट एक्टिविटी लॉग का है, जो मुझे यहाँ पर दिखा रहा है कितनी बार एडमिन लॉगिन हुआ, और लॉग इन यूज़र में भी ये आपको दिखाएगा कि कौन सा लॉगिन यूज़र लॉगिन है, उसके क्या आईपी है। फिफ्थ स्टेप में इनका आता है यूज़र रजिस्ट्रेशन पे हम क्लिक करते हैं। यूज़र रजिस्ट्रेशन में आपको क्या-क्या देखना है, आपको enable manual approval of new registered user आप कर दीजिए। मोस्टली साइट्स पे यूज़र रजिस्ट्रेशन रहता नहीं है, अगर इंफॉर्मेशन स्टैटिक है, अगर आपका ब्लॉग पेज है तो उसके लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड इसके अंदर नेक्स्ट स्टेप है आपका रजिस्ट्रेशन कैप्चा। आप ये रजिस्ट्रेशन कैप्चा भी इनेबल करिए। अभी हम इसका आउटपुट देखेंगे कि किस तरह से ये रजिस्ट्रेशन कैप्चा दिखता है। एंड रजिस्ट्रेशन हनीपॉट, आप हनीपॉट को छोड़ सकते हैं, इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो इसको भी हम सिलेक्ट कर देते हैं और इसको जस्ट सेव करना है। फिर इनका आता है डेटाबेस security के लिए ये आपको देते हैं। और अगर आप डेटाबेस security के लिए कुछ भी करने जा रहे हैं, मैं सबसे पहले आपको रिकमेंड करूँगा कि आप डेटाबेस का बैकअप ले लें। आप यहीं से वन क्लिक इंस्टॉल के थ्रू बैकअप ले सकते हैं। देखिए डेटाबेस का security क्या है, टेबल प्रीफिक्स आपका ऑलरेडी जो डिफ़ॉल्ट रहता है डब्ल्यू पी रहना चाहिए, बट मैंने यहाँ पर ऑलरेडी इसमें दो लेटर और ऐड किए हुए हैं, तो मुझे यहाँ पर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको न्यू टेबल प्रीफिक्स ऐड करना है तो आप यहीं से बैकअप लेने के बाद जो भी आप वर्ड डालेंगे यहाँ पर वो यहाँ पर ले लेगा। फॉर एग्जांपल मैं पीपीपी डालता हूँ तो वहाँ पर टेबल प्रीफिक्स पीपीपी हो जाएगा। एंड डेटाबेस बैकअप का एक ऑप्शन इन्होंने दिया है। अगर इन केस आपको ऐसा फील होता है कि आपका डेटाबेस बैकअप होना चाहिए और इंस्टेंटली आपको मेल भी आना चाहिए तो आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। ये फंक्शन क्या करेगा कि आपका डेटाबेस वीक फोर वीक्स में आपको ऑटोमेटिकली मेल दे दिया करेगा जिप फाइल बना के अटैचमेंट कि ये आपका डेटाबेस का बैकअप है, जो कि आपका साइट को कभी भी कुछ भी होता है आप अपने डेटाबेस से रिकवर कर सकते हैं। नेक्स्ट इनका ऑप्शन है फाइल सिस्टम security. इसको हम देखेंगे, ये फाइल सिस्टम की परमिशंस को प्रॉपरली चेक करता है। यहाँ पर देखिए मेरी यहाँ पर फाइल परमिशन 750 है और जो कि करंट होना चाहिए 755। इस पर जस्ट आपको क्लिक करना है अगर इनकेस आपके इसमें भी ऐसा कोई इशू दिखाता है। तो देखिए ये फाइल परमिशन चेक करता है कि आपकी फाइल्स एंड फोल्डर का परमिशन प्रॉपर है, और इसी के थ्रू हम हमारा पीएचपी फाइल एडिटिंग का भी हम ऑप्शन में जाते हैं, जिसको हम डिसेबल कर सकते हैं कि कोई भी पर्सन पीएचपी फाइल को एडिट ना कर सके, कोई भी अगर आपके डेटाबेस में एक्सेस करता है तो ये ऑप्शन है disable ability to edit PHP files. And WP file access, prevent access to WP default install file, इसको भी आप सिलेक्ट कर दीजिए। ये कोई भी आपकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल को एक्सेस नहीं कर सके इसलिए रहेगा। ये एरर लॉग है, आपका एरर लॉग जहाँ पर रहना चाहिए वो आपका फाइल्स का नाम है। एंड who is lookup में कुछ नहीं होता है, हम डायरेक्टली चलते हैं ब्लैक लिस्ट मैनेजर पर, जिसमें हमें काफ़ी साइड सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी।
हम्म, देखिए ये वार्निंग यहाँ पर दे रहा है। अगर हम जैसे ही इसको सिलेक्ट करेंगे तो हमारा जो wordpress का एडमिन पैनल जो लॉगिन है वो इंस्टेंटली लॉक हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिए कि आप इस चेकबॉक्स को सिलेक्ट करके सेव मत करिए जब तक कि आपका आईपी एड्रेस वाइट लिस्ट ना हो। अभी नेक्स्ट ऑप्शन इनका फायरवॉल है। फायरवॉल पे हम क्लिक करते हैं। फायरवॉल पर आपको क्या-क्या ऑप्शन मिलेंगे। इनेबल बेसिक फायरवॉल आप सेलेक्ट कर लीजिए। Complete completely block access to XML RPC, ये ऑप्शन अगर आपका ब्लॉग है तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसको मत करिए, क्योंकि XML RPC mostly ping करने के लिए काम आता है दूसरे ब्लॉग से। और अगर आपका स्टैटिक साइट है या एक नॉर्मल साइट है, बेसिक साइट्स है और एसईओ के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है इतना, तो आप उसको बैकलिंक्स के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है तो आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। मेरी जो साइट है वो स्टैटिक एक इंफॉर्मेटिव साइट है जहाँ पर प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन डिस्प्ले हो रहा है, तो इसलिए मुझे कोई ज़रूरत नहीं है कि X M L R P C regularly ping हो। X M L R P C mostly आप जब भी कोई नया ब्लॉग पोस्ट करते हैं, नया इंफॉर्मेशन पोस्ट करते हैं, तो ये different different X M L R P C pings के जो फंक्शनलिटी है, सेटिंग्स, साइट्स जो है डिफरेंट दूसरी, वो आपकी उस पोस्ट को रीड कर लें, इमीडिएटली रीड कर लेते हैं। और देखिए अब ला, लास्ट ऑप्शन है block access to debug dot log file, तो इसको भी आप सिलेक्ट करके सेव कर दीजिए। दोस्तों video थोड़ा बड़ा होगा बट आप इसको एंड तक देखिए ताकि आप कंप्लीट website का सिक्योर कर सकें। एडिशनल फायरवॉल रूल है इनका। इंडेक्स व्यू को आपको डिसेबल करना है, कोई भी आपका फोल्डर्स को व्यू ना कर सके, W P and W P hyphen content, W P hyphen upload, वो सब नहीं देखे, इसलिए आपको डिसेबल ट्रैक एंड ट्रेस ये भी आप कर दीजिए। एंड प्रॉक्सी कमेंट्स को आपको डिसेबल करना है तो वो आप कर सकते हैं यहाँ से। बैड क्यूरी स्ट्रिंग, मेरे साइट पर ये सब एप्लीकेबल हो रहा है, मुझे ये सब चीज़ नहीं चाहिए, कमेंटिंग ऑलरेडी नहीं है। एडवांस ट्रैकर स्ट्रिंग फिल्टर, तो ये सारे ऑप्शंस मेरी साइट को एप्लीकेबल हैं। जो website एक नॉर्मल website है, ब्लॉग नहीं है, उसमें ये सब सबके लिए एप्लीकेबल होते हैं। आपकी कोई इन्फॉर्मेटिव साइट है, आप उस पर ज़रूर ये अप्लाई करिए। इन्होंने सिक्स जी ब्लैकलिस्ट फायरवॉल का थर्ड टैब दिया है, इसमें देखते हैं क्या है। Enable firewall protection, enable six latency five five G firewall protection, तो ये दोनों से हम चेक कर लेते हैं। ये मोस्टली जो काम में आते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, एक short डिस्क्रिप्शन भी दे देता हूँ। प्रॉक्सी कमेंट्स वगैरह के लिए भी है, block forbidden character comments, URL character, CSS। Mostly ये आपको हैकिंग अटेम्प्ट को रोकने के लिए है, रूट प्रोटेक्शन, तो आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए without any hesitation. Internet bot का ऑप्शन है जो कि प्रॉक्सी बॉट रहते हैं।
फेक गूगल बॉट्स के लिए आप इसको इनेबल कर सकते हैं। प्रिवेंट हॉट लिंक्स जो कि आपको काफ़ी इम्प्रूव करता है prevent hot link image access करना आपकी साइट्स के, उससे बचाता है। 404 डिटेक्शन अगर कोई पेज नहीं मिलता है तो ये ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट कर देगा इस यूआरएल पर। कस्टम रूल्स में अगर आपको कुछ लगाना है, आप एक्सपर्ट हैं, वो लगा सकते हैं, बट मुझे यहाँ नहीं लगता कि कस्टम रूल कुछ लगाना चाहिए। अभी नेक्स्ट ऑप्शन आता है ब्रूट फोर्स अटैक, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो है आपका साइट यूआरएल चेंज करने के लिए बात करता है। मोस्टली क्या है कि जो wordpress का एडमिन लॉगिन है वो एक डिफ़ॉल्ट है, सब लोगों को जो wordpress जानते हैं वो सबको पता है site dot com slash W P hyphen admin या फिर W P login dot P H P आप डालेंगे तो आपको wordpress के बैकएंड का एडमिन लॉगिन पेज मिल जाता है। और ये सारी चीज़ें हैकर्स को भी पता है। तो आपका ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप आपके पेज को हाइड करके रखें। यहाँ पर मैं टेस्ट लॉगिन करके एक दे देता हूँ। तो अभी ये मैं जब सेव करूँगा तो मुझे जब भी कभी लॉगिन करना रहेगा तो आ, मैं मेरी site dot com slash test login करने के बाद ही मुझे इस यूआरएल पर जाकर मुझे wordpress एडमिन का एक्सेस मिलेगा और मैं अगर डब्ल्यू पी एडमिन डालूँगा तब वो मुझे नहीं मिलेगा। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट security पार्ट है पूरे wordpress के अंदर का। आपने अगर लॉग एडमिन डैशबोर्ड का पेज ही हाइड कर दिया तो आपका 50% चांसेस जो है वो हैक होने से बच जाता है। ये कुकीज़ बेस्ड प्रोटेक्शन है, इसको आप अगर इनेबल करेंगे तो आपका फर्स्ट फीचर चला जाएगा। अगर आप फर्स्ट फीचर को इनेबल करेंगे तो सेकंड फीचर को आप इनेबल नहीं कर सकते। दोस्तों ये भी ऐसे ही काम करता है, बिल्कुल आपको एक सीक्रेट वर्ड डालना रहता है आपकी साइट के बाद और देन आप लॉगिन करेंगे। तो वो जो मैंने यूज़ किया है वो भी सिमिलर है। नेक्स्ट इनका टैब है लॉगिन कैप्चा। आप कैप्चा पेज पे लॉगिन भी रखाइए ताकि जो बूट एक्सेस करते हैं, इन्होंने गूगल कैप्चा भी दिया हुआ है। अगर आपको गूगल कैप्चा के लिए आपको की डालना रहेगा गूगल का, तो आप बेसिक कैप्चा भी यूज़ कर सकते हैं। बेसिक कैप्चा भी काफ़ी यूज़फुल है। एंड देखिए बेसिक कैप्चा भी इन्होंने कहाँ कहाँ दिया है, लॉगिन फॉर्म पर दिया है, कस्टम लॉगिन फॉर्म पर है और वूकॉमर्स फॉर्म पर है। मेरी साइट में वूकॉमर्स नहीं है बट फिर भी मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। Enable captcha on WooCommerce registration form, lost password पर भी कैप्चा अप्लाई होगा। तो कैप्चा आप अब सब सारी जगह अप्लाई कर दीजिए।
ये आपकी security के लिए काफ़ी है, जो रैंडमली आपकी साइट पर हिट करते हैं। इनेबल आईपी वाइट लिस्टिंग, इसको भी आप सेलेक्ट कर दीजिए। मुझे मेरा आईपी वाइट लिस्ट कराना रहेगा पहले। यहाँ पे कंट्रोल सी कंट्रोल वी मैंने यूज़ किया और इसको सेव कर दिया। ये हनीपॉट है, ये भी आपको security के लिए काम आता है, बट इसका इतना ज़रूरत नहीं है। लॉगिन पेज पे ये हिडन रहता है। और अभी हम चलते हैं स्पैम प्रिवेंशन पर। यहाँ पर देखते हैं कि इन्होंने क्या इंफॉर्मेशन दी है। मेरी साइट पे ऑलरेडी कमेंट्स ब्लॉक है। Enable comments on enable captcha on comments and block spam bots posting, जो ऑटोमेटिकली इस साइट पर पोस्ट होते हैं, मीन्स कमेंट्स आते हैं किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू, उसको ब्लॉक कर देता है ये आइडेंटिफाई करके। Comment spam IP monitoring, enable auto block spam I comment IP. WordPress BB press मेरे इसमें नहीं है तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। ओके, मेरा ये फीचर अप्लाई नहीं हुआ। मुझे इधर नंबर ऑफ़ स्पैम कमेंट्स लिखना है। अगर जिनका ब्लॉग है, अगर वो पाँच या तीन या पाँच का वैल्यू दे सकते हैं। स्कैनर, स्कैनर में ये आपकी साइट को स्कैन करता है। मालवेयर और scanner, enable automatically file change detect. अगर आपका फाइल्स कभी भी चेंज होता है आपके wordpress के अंदर, वेदर वो अपडेट से हो या फिर मैन्युअली हो और कोई भी करे, तो उसका नोटिफिकेशन ईमेल्स आप अगर ये सिलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो वीकली आप रख सकते हैं। वो आपको मेल में इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन देता रहेगा कि आपकी सर्वर पर, आपकी साइट में so and so files change हुई है। तो ये मोस्टली नहीं करते हैं इसको, क्योंकि कोई भी प्लगइन्स या फिर थीम्स अपडेट होती है तो उसकी काफ़ी नोटिफिकेशन मेल आती है, इसलिए कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। आप करना चाहें तो कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें एक बार मैं आपको मालवेयर स्कैन भी दिखा देता हूँ। मालवेयर स्कैन वो किस तरह से परफॉर्म करेगा।
और लास्ट इसमें आता है मेंटेनेंस। मेंटेनेंस में आपको कुछ करना नहीं चाहिए। मिसलेनियस भी आता है जिसमें भी कुछ ज़्यादा ऐसा ख़ास नहीं दिया है। ये आपको नोटिफिकेशन मैसेज का टेक्स्ट रहेगा जो आपको दिखाना है। और मिसलेनियस में आप राइट क्लिक डिसेबल कर सकते हैं, फ्रेम डिसेबल कर सकते हैं, कॉपी प्रोटेक्शन है वो राइट क्लिक डिसेबल करके। तो दोस्तों ये तो यहाँ पर मैंने जितना भी इम्प्लीमेंटेशन करा, अभी मैं आपको इसका टेस्ट दिखाता हूँ। डब्ल्यू पी एडमिन को मैंने कॉपी किया है यहाँ से और मैं इसको एक कॉनियन टैब में ओपन करता हूँ। फिर आप देखेंगे कि किस तरह से ये website को इम्प्रूव किया। अगर मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पर डिफ़ॉल्ट डाला है तो यहाँ पर साइट मुझे नॉट अवेलेबल मिली। अगर यहीं पर मैं जो चीज़ मैंने word डाला है टेस्ट एडमिन, आई थिंक मैंने एडमिन दिया है, टेस्ट लॉगिन, मैंने टेस्ट लॉगिन दिया है। हम्म, यहाँ पर मैंने टेस्ट लॉगिन दिया है। जैसे ही मैंने टेस्ट लॉगिन दिया तो मुझे यहाँ पे यूज़र नेम, पासवर्ड और ये कैप्चा आ गया है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये न्यूमेरिक कैप्चा है और ऊपर एक एरर दे रहा है, cookies are block due to unexpected output. तो मेरा ये एक प्राइवेट ब्राउज़र है इसलिए ये कुकीज़ का मुझे एरर दे रहा है। तो दोस्तों ये है एक ओवरऑल बेसिक wordpress की website को मेंटेन करने का, security प्लगइन्स लगाने का, wordpress all in one security का setting. और मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप आपकी website wordpress पर आप इंडिविजुअल यूज़ कर रहे हैं, आप फ्रेशर हैं, आप ब्लॉगर हैं, तो आपकी wordpress की website को ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर करें। और इस video में अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपकी साइट्स को फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हेल्प कर सकूं। दोस्तों और भी इससे अच्छे मेरे video हैं जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, आप उनको ज़रूर देखिए। Thank you for watching my video. Have a nice day. Good bye. God bless you.